कश्मीर में कलकल बहती नदिया और ज़रने कश्मीर को और खुदसूरत बनाने का काम करती ही लेकिन कभी कभी ये सैलाब बनकर लोगों को दुबाने का भी काम कर जाती हैं ऐसा हम क्यों कह रही हैं ये भी आपको बताएंगे लेकिन आज कई ऐसी तस्वीरे हम आपको दिखाएंगे जो उन लोगों के मोह पर तमाचा होंगी जो कश्मीर के लोगों के विकास की बात किया करते ही आपको एक नाला नजर आ रहा होगा और उस नाले को पार करते लोग भी लेकिन नजर सिर्फ गुलस्तान न्यूस की पड़ी क्योंकि लोगों की मुश्किलों पर ध्यान आखर किसका जाता है जना और जाय भी क्यों क्योंकि अक्सर ये लोग जो अपना गुजर बसर बड़ी मुश्किलातों से करते हैं उनकी आवाज हमेशा से दबाने की कोशश की जाती है आवाज उठाता है तो गुलस्तान न्यू और एक बार धिर हमने ऐसा ही किया और पहुँच गए उस इलाके में जहां गुन्यादी सुविधाएं ना के बराबर हो से केष्ट कि इसके लीगिया हमें रास्ता लें है हमें बुट परशानी है रास्तान नहीं है अधर से बड़ा दूर रस्ता है उश्कम जा निसकते हुए और पाड़ी बिंग ते जाती है इसलिए हमने रास्ता ये ऐसके निदे गुश किया अप अपनी संवान कों सांव समा तो सुना अपने लोग क्या कह रहे हैं इस नाले का कहर लोगों पर तूट पड़ता है लेकिन ना तो बचाव के लिए कोई आता है ना ही यहाँ पर कोई पुल बनाया जाता है ग्रामीरों ने बकाइदा प्रशासन को पत्र भी लिखा लेकिन कोई सुनवाई नहीं और लोग परेशान है दूर दराज इलाका है कोई बिमार हुआ तो समझो भगवान ही मालिक है मवेश्यों का इलाज तक नहीं पता क्यों क्योंकि कोई इलाज करने दूर दराज के इलाकों में आता ही नहीं है प्राज करके इस पूल के लिए हमने एक रो रोपे कर दो द्म कर दो तो आलम यही है और विकास के दाबे भी खेर विकास हुआ कितना है वो आप इन तस्वीरों से बाखुबी अंदाजा लगा सकते हैं